Hello everyone, welcome back to your own channel Treasure of Knowledge. Students, English Question Bank के सॉल्यूशन की सीरीज में आज हम स्टार्ट करने वाले हैं Unseen Passage. जी Students, आज मैं आपको एक्सप्लेन कराने वाला हूँ Unseen Passage. तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिएगा, क्योंकि आप सभी को पता है कि आपके एग्जाम्स में जो अनसीन पैसेजेस पूछे जाएंगे वो 10 मार्क्स के पूछे जाएंगे। It means 2 unseen passages आपके एग्जाम्स में आएंगे। तो चलिए आज हम प्रैक्टिस करते हैं और ये जो आपका फर्स्ट पैसेज दिया गया है आपके ब्लू प्रिंट में, तो इसको पहले डिटेल में समझते हैं, इसके बाद इसके क्वेश्चंस और आंसर्स को भी समझेंगे। तो देखिए पैसेज की स्टार्टिंग होता है, आपकी पैसेज की स्टार्टिंग कुछ यहाँ से होती है। Today perhaps your only association with the word polio is the Sabin oral vaccine that protects children from the disease. तो बच्चों इसका मतलब ये है कि आज शायद आपका जो पोलियो वैक्सीन से जो आपका जुड़ा है और एकमात्र आपका जो जुड़ा है वो सेवन ओरल वैक्सीन ही है जो बच्चों को प्रोटेक्ट करती है बीमारी से। तो देखिए आपको पता होगा कि अभी कोविड की वैक्सीन लग रही है और कोविड की वैक्सीन इंजेक्ट की जा रही है, उसका इंजेक्शन आपको दिया जाता है। लेकिन जो सेवन, आ, सेवन ओरल जो वैक्सीन होती है पोलियो की, तो ये आपको पिलाई जाती है, मतलब कि दो बूंद दवा जो पिलाई जाती है बच्चों को, तो वो मौखिक होती है, ओरल होती है, उसको पिलाया जाता है। और जो कोविड की जो वैक्सीन है उसको इंजेक्ट किया जा रहा है, उसका इंजेक्शन दिया जा रहा है। तो जो पोलियो वैक्सीन का आपका जुड़ाव है कि बच्चों को पोलियो की वैक्सीन दे दी जाती है, 2 3 5 साल तक की एज के जितने बच्चे रहते हैं उनको पोलियो वैक्सीन इसलिए दी जाती है कि protect children from the disease, तो बच्चों को बीमारी से प्रोटेक्ट किया जा सके, इसके लिए उनको पोलियो की वैक्सीन दी जाती है। 55 years ago this was not so. 55 साल पहले ऐसा नहीं था। कितने साल पहले की बात कर रहे हैं? 55 साल पहले ऐसा नहीं था। The dreaded disease which mainly affect the brain and the spinal cord cause, cause stiffening and weakening of the muscles, crippling and paralysis. तो देखिए इसका मतलब ये होता है कि ये जो भयानक जो डिसीज़ थी, जो बीमारी होती थी, which mainly affect हमारे ब्रेन को अफेक्ट करती थी और हमारी जो स्पाइनल कॉर्ड होती है, स्पाइनल कॉर्ड होती है मतलब हमारी रीढ़ की हड्डी, तो रीढ़ की हड्डी को अफेक्ट करती थी। इसका कारण क्या होता था कि हमारी जो हड्डियाँ थी वो या तो सख्त हो जाती थी या फिर वीक हो जाती थी, कमज़ोर पड़ जाती थी, और हमारी जो मसल्स थी इससे क्या होता था, क्रिपलिंग और एंड पैरालाइज, मतलब कि क्या होता था कि इंसान जो था उसको पैरालाइज भी होने के चांसेस रहते थे, क्रिपलिंग होने के चांसेस रहते थे, मतलब अपाहिज होने के या फिर उसको पैरालाइज होने के भी चांसेस ज़्यादा रहते थे जिनको पोलियो वैक्सीन नहीं दी जाती थी, मतलब कि जब तक पोलियो वैक्सीन बनी नहीं थी उस टाइम की बात कर रहे हैं, ठीक है। Which is why I am in a wheelchair today, यही रीज़न है जिसकी वजह से आज मैं व्हील चेयर पर हूँ। तो मतलब ये जो आई है ये नरेटर के लिए है, तो नरेटर बता रहे हैं कि ये वही रीज़न है कि जिसकी वजह से आज मैं व्हील चेयर पे हूँ। If somebody had predicted when I was born that this would happen to me, no one would have believed it. कि अगर किसी ने पहले प्रिडिक्ट की थी, प्रिडिक्ट मतलब होता है भविष्यवाणी करना, कि जब मेरा जन्म हुआ था, जन्म से पहले जो भविष्यवाणी की थी, तो कोई आज ये बिलीव नहीं करेगा, कोई आज इस बात को नहीं मानेगा, ठीक है। I was the seventh child in a family of 4 pairs of brothers and sisters. तो अब यहाँ पर नरेटर बताते हैं कि मैं अपने भाइयों और बहनों के जोड़े में सेवन्थ नंबर का चाइल्ड था। मतलब कि पेयर से मतलब ये है कि जो 4 पेयर्स थे, तो मतलब कि इनके फैमिली में आठ मतलब कि ब्रदर्स और सिस्टर्स को मिलाकर आठ, इनके आठ जो बहन भाई थे टोटल आठ थे, उनमें से ये सेवन्थ नंबर के थे, सातवें नंबर के, ठीक है, बेटे थे। With huge twenty three years ago between the first and the last, gap है यहाँ पर, गैप लिखा हुआ है नहीं, ठीक है। तो मतलब कि इनका जो सबसे छोटा और सबसे बड़ा भाई था फैमिली में, उसके बीच की एज का एज थी ट्वेंटी थ्री, मतलब कि जो सबसे छोटा भाई था और जो सबसे बड़ा भाई था उनकी एज गैप जो था वो था ट्वेंटी थ्री, ठीक है, इतना क्लियर हुआ। इसके बाद आगे बताया जा रहा है कि I was told that unlike the others I was so fair and brown haired that I looked more like a foreigner than a Dawood Bohri. तो मतलब ये है कि ये जो थे ये इनका कलर फेयर था, मतलब कि गोरे गोरे थे जो नरेटर था उनका कलर साफ था और इनके ब्राउन भूरे कलर के बाल थे। वो किसकी तरह दिखते थे? फॉरेनर की तरह दिखते थे, मतलब फॉरेनर मतलब विदेशी की तरह दिखते थे। दाऊद बोरी से इनका कंपेयर करके बताया जा रहा है कि ये फॉरेनर की तरह दिखते थे। I was also considered to be the healthiest of the brood. तो वो सबसे ज़्यादा हेल्दी भी माने जाते थे, सबसे ज़्यादा इनको हेल्दी भी समझा जाता था और इन्हीं को क्या हो गया था, इनको पोलियो हो गया था, ठीक है। तो ये नरेटर अपने बारे में बता रहे हैं कि इनको खुद को पोलियो हो गया था, जबकि स्टार्टिंग में जो थे बहुत ज़्यादा हेल्दी भी थे, बहुत ज़्यादा अच्छे भी दिखते थे, गोरे भी थे और इनके जो कलर था बालों का वो ब्राउन था, फॉरेनर की तरह विदेशी की तरह दिखते थे, लेकिन नरेटर को खुद क्या हो गया था, पोलियो हो गया था, ठीक है बच्चों। अब हम इस क्वेश्चन को देखते हैं और क्वेश्चन के आंसर को यहाँ पर समझ लेते हैं। तो देखिए हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, the narrator of the passage is the patient of. तो जो नरेटर है वो किस चीज़ का पेशेंट था, उसको क्या हो गया था, तो उसको पोलियो हो गया था। तो राइट आंसर होगा बी, मतलब जो नरेटर था वो पोलियो का पेशेंट था। क्वेश्चन आपका सेकंड है, to say something about the future is, future के बारे में कुछ कहना मतलब भविष्यवाणी करना, उसको कहा जाता है प्रिडिक्ट। क्या होता है प्रिडिक्ट? मतलब होता है भविष्यवाणी करना, फ्यूचर के बारे में कुछ कहना मतलब प्रिडिक्ट। क्वेश्चन आपका थर्ड नंबर का है, the narrator was the seventh child in a family that had. तो वो नरेटर अपनी फैमिली में सातवें नंबर का चाइल्ड था, तो उनके फैमिली में कितने बच्चे थे? एट चिल्ड्रन थे। कितने थे? एट चिल्ड्रन, क्योंकि पेयर में बताया जा रहा है कि फोर पेयर थे, तो फोर पेयर मतलब कि चार जोड़े थे, तो चार दूनी आठ हो जाएगा, तो ये एट एट बच्चों में सातवें नंबर का था, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन आपका फोर्थ नंबर का है, polio the dreaded disease mainly affect था। तो जो पोलियो है वो सबसे ज़्यादा किस चीज़ को अफेक्ट करती है? तो देखिए क्वेश्चन फोर का राइट आंसर होगा आपका ब्रेन स्पाइनल कॉर्ड, मतलब हमारे ब्रेन को और स्पाइनल कॉर्ड मतलब जो रीढ़ की हड्डी होती है उसको सबसे ज़्यादा प्रभावित करती है पोलियो, ठीक है। अब आते हैं हम क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। देखिए हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव है, what made the narrator look like a foreigner. तो मतलब कि वो किस चीज़ की वजह से, किस वजह से जो नरेटर है वो फॉरेनर की तरह मतलब विदेशी की तरह दिखता था। तो क्वेश्चन आपका फाइव का राइट आंसर होगा he was fair in brown hair, मतलब कि वो गोरा था और उसके भूरे बाल थे, जिसकी वजह से जो नरेटर था वो फॉरेनर की तरह दिखता था। ओके बच्चों, तो आज हमने फर्स्ट पैसेज को समझ लिया है। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा और आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने सारे दोस्तों को ज़्यादा ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, और अगर चाहते हैं कि इस सीरीज को कंटिन्यू रखा जाए तो आप कमेंट्स बॉक्स में जाकर कमेंट्स करके मुझे बता सकते हैं कि जो Unseen Passage की सीरीज है इसको ही कंटिन्यू रखा जाए, तो आप कमेंट्स में जाकर मुझे कमेंट्स करके बताइए और वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा दोस्तों को शेयर करिए। और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, सो that जैसे भी न्यू वीडियो अपलोड की जाएगी उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको टाइम पर मिल जाएगा। Thanks for watching.